नमस्कार दोस्तों, आप लोग का मैं फिर से एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि समाज कल्याण विभाग में डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद पर वैकेंसी निकल कर आई है। काफ़ी एक अच्छी वैकेंसी है दोस्तों, काफ़ी शानदार भर्ती है। दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिएगा। हम आपको इसमें पूरी जानकारी देंगे कि आपको यह फॉर्म कैसे भरना है, सारा स्टेप बाय स्टेप आपको जानकारी देंगे कि फॉर्म कैसे भरना है, कैसे आपको इसमें सिलेक्शन प्रोसेस होगा, सब जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसे ही वीडियो आपको मिलती रहेगी। दोस्तों, ऐसे वीडियो बहुत ही कम ही चांस होती हैं कि आती है यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको ऐसे वीडियो मिलती रहेगी देखने को कि समाज कल्याण विभाग ऐसे ऐसे विभागों में आपको भर्ती देखने को मिलेगी इस चैनल पर। दोस्तों, आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि जो भी मैं वीडियो लाऊं आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन आ जाए। दोस्तों, चलिए बताते हैं कि कैसे यह फॉर्म को भरना है। समाज कल्याण विभाग में डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद पर वैकेंसी निकल कर आई है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो क्या क्वालिफिकेशन लगेगा, सैलरी कितना होगा, सब इस वीडियो में डिस्कशन करने हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और आपको बताते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट ये है आ, समाज कल्याण विभाग का, आप यहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पर लिखा गया कि application are invited from the eligible candidate to fill up the vacant post purely on contract basis in state hub for empowerment of women S H E W and district hub for the child development Chandigarh administration. तो दोस्तों, ये देख सकते हैं कि ये जो भर्ती निकल कर आई है समाज कल्याण विभाग में भर्ती निकल कर आई है। और यहाँ पर देख सकते हैं सीरियल नंबर है, पोस्ट नेम है और number of post, name of unit, educational qualification और एक्सपीरियंस, एज, और यहाँ पर सारी सैलरी है यहाँ पर। तो चलिए बताते हैं एक एक। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि अगर आप पोस्ट नेम यहाँ पर देख सकते हैं रिसर्च एंड ट्रेनिंग स्पेशलिस्ट के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो यहाँ पर टोटल पोस्ट एक है। और यूनिट यहाँ पर देख सकते हैं कि S H E W qualification आपकी ग्रेजुएट लगेगी perfectly in social work other social discipline. Experience आपका देखिए तीन साल का होना चाहिए गवर्नमेंट फील्ड में या नॉन गवर्नमेंट यानी प्राइवेट सेक्टर में भी आपका ये रिसर्च एंड ट्रेनिंग स्पेशलिस्ट का आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और यहाँ पे एज देख सकते हैं मिनिमम 18 वर्ष से लेकर मैक्सिमम सैंतीस वर्ष तक है। सैलरी आपकी चौंतीस हज़ार सात सौ पचपन रुपये दी जाएगी, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। दूसरे नंबर पर है जो वैकेंसी अकाउंटेंट असिस्टेंट के पद पर भर्ती निकल कर है, इसमें भी टोटल एक पोस्ट है। ये भी यूनिट यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें क्वालिफिकेशन क्या है, ग्रेजुएट लगेगी, डिप्लोमा इन अकाउंट्स। अगर आपका डिप्लोमा अकाउंट्स में है, यानी जो डिग्री है वो यहाँ पर लगा सकते हैं, या other discipline having accounts as a subject, आपके पास ये क्वालिफिकेशन होना चाहिए। और यहाँ पे एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में तीन साल का एक्सपीरियंस है तो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, या आप प्राइवेट सेक्टर में भी आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आप इस फॉर्म को भी फिल कर सकते हैं। इसका भी जो एज है अठारह वर्ष लेकर सैंतीस वर्ष तक है। और जो सैलरी यहाँ पर दिया जा रहा है दोस्तों छब्बीस हज़ार नौ सौ दो रुपया आपकी सैलरी मिलेगी। कि यहाँ पर ये भी देख सकते हैं, मैं लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा ये नोटिफिकेशन का, आप यहाँ से आकर इसे ज़रूर रीड कर लीजिएगा। आप जिस पोस्ट पर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप इसे फिल कर सकते हैं, डाल सकते हैं फॉर्म को। और चलिए डाटा एंट्री ऑपरेटर का बात करते हैं दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं कि डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद पर भी वैकेंसी निकल कर आई है जो सातवें नंबर पर है। डाटा एंट्री ऑपरेटर फॉर प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना वर्ग के तहत ये इसमें भर्ती निकल कर आई है। इसमें भी टोटल एक ही पोस्ट है। और क्वालिफिकेशन यहाँ पर देखिए जो मांगा गया है graduation with working knowledge computer in computers IT, यानी आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो आप लगा सकते हैं, या आपके पास IT में साथ में मिनिमम तीन साल का एक्सपीरियंस है डाटा मैनेजमेंट और या प्रोसेस डोमेस्टिक या वेब बेस्ड रिपोर्टिंग फॉर्मेट्स का आपके पास एक्सपीरियंस। इसका भी जो एज है देख सकते हैं अठारह वर्ष से लेकर सैंतीस वर्ष तक है, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। इसका जो सैलरी है यहाँ पर देख सकते हैं कि छब्बीस हज़ार नौ सौ दो रुपया है जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये जो फॉर्म है ऑफलाइन भरा जाएगा, कोई ऑनलाइन मोड नहीं है फॉर्म भरने का। और चलिए ये भी बता देते हैं कि ये फॉर्म ऑफलाइन भर के कहाँ पर सेंड करना है, कहाँ पर पोस्ट ऑफिस के जरिए कहाँ पर भेजना है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि department of social welfare women and child development additional town hall building top floor sector सत्रह सी चंडीगढ़ पिन कोड ये देख सकते हैं अपना यहाँ पर। और ये जो लास्ट डेट है बीस बारह दो हज़ार तेईस तक, ये तीन बजे शाम को, आपको तीन बजे शाम से पहले ही आपका फॉर्म पहुंच जाना चाहिए इस जगह पे जो आपको हम अभी बताएं, तभी आपका फॉर्म एक्सेप्ट होगा। दोस्तों देख सकते हैं कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है, ये भी चलिए आपको बता देते हैं। ये सारी नोटिफिकेशन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर जो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर S D director social welfare women and child development Chandigarh administration, यहाँ पर आपकी भर्ती निकाली गई है, जो कि एक एक पोस्ट पर वैकेंसी है। जो भी जो भी मैंने पोस्ट बताया वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास एक फ़ोटो होना चाहिए रिसेंट, यानी कि आपके पास रिसेंट एक फ़ोटो होना चाहिए पासपोर्ट साइज की। यहाँ पर देखिए किस पोस्ट में आपको फॉर्म भरना है, जिस भी पोस्ट पर मैंने बताया है उस पोस्ट पर अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। ऑफलाइन मोड से यह फॉर्म भरना है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जाकर ज़रूरी से फॉर्म को भरिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं और आपके पास एक क्वालिफिकेशन है तो। आपका यहाँ पर फुल नेम होगा इस वाले बॉक्स में, आपके पिताजी का नाम या अगर आप वाइफ हैं तो आप अपने हस्बैंड का नाम भी फिल कर सकते हैं। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिल करना है।
Present age of on date of advertisement, यानी जो भी डेट मांगा गया है यहाँ पर अपना यहाँ पर ईयर्स मंथ डे यहाँ पर डाल सकते हैं, कैलकुलेट करके देख सकते हैं। एक एज कैलकुलेटर आता है प्ले स्टोर पर, तो दोस्तों इस पर आपके जाकर एक्यूरेट आपका डाटा निकलता है, आप जाकर वहाँ से भी निकाल सकते हैं या आप मैनुअल भी निकाल सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं नेशन प्लेस ऑफ बर्थ, यानी आपका जो जन्म स्थान होगा वो है यहाँ पर फिल कीजिएगा। नेशनलिटी यहाँ पर इंडियन लिख दीजिएगा। मैरिटल स्टेटस यानी आप अनमैरिड हैं या मैरिड है वो यहाँ पर फिल करना है। परमानेंट एड्रेस यहाँ पर आपको फिल कर देना है। और यहाँ पर देखिए प्रेजेंट एड्रेस है, आप कहाँ पर रहते हैं वो भी आप फिल कर सकते हैं। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर भी फिल कर सकते हैं, ईमेल आईडी यहाँ पर फिल करना है आपको। क्वालिफिकेशन दे सकते हैं दोस्तों, जो भी मैंने आपको क्वालिफिकेशन बताया हुआ है, अगर आप जिस पोस्ट पर इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो टेंथ का, ट्वेल्थ का, ग्रेजुएशन का, पोस्ट ग्रेजुएशन का, यानी आपके पास कोई अदर एग्जाम दिए होंगे तो आप उसको भी यहाँ पर फिल कर सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों नेम ऑफ यूनिवर्सिटी, किस यूनिवर्सिटी से या किस बोर्ड से आपने हाई स्कूल इंटर पास किया है, ग्रेजुएशन किया है, वो यहाँ पर आपको फिल कर देना है। कौन से ईयर में पास हुए हैं वो यहाँ पर आपको फिल करना है। किस सब्जेक्ट से आपने पढ़ा हुआ है, मार्क ऑब्टेंट आपको डालना है, कितने नंबर पाए हैं कितने में से, और परसेंटेज आपको यहाँ पर डाल देना है। जैसे ये सब कर देते हैं तो दोस्तों आप यहाँ से देख सकते हैं कि एक्सपीरियंस भी, जैसे कि हमने आपको बताया कि आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। जिस भी फील्ड से आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो उसके अंदर आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस भी फिल कर देना है। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि details educational qualification document in experience attached application, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट को अटैच करना है तो वो भी आपको यहाँ पर करना क्या है कि लिख देना है। छः डॉक्यूमेंट है, आपको छः डॉक्यूमेंट आपको लिख देना है। और यहाँ पर डिक्लेरेशन यहाँ पर दे सकते हैं, यहाँ पर डेट प्लेस लिखना है, सिग्नेचर अपना कर देना है। दोस्तों जैसे ये सब कर देते हैं तो आपका जो फॉर्म है फिल कर देते हैं। और इस फॉर्म को जो भी मैंने पता बताया, एड्रेस बताया, उस एड्रेस पर आपको सेंड करना होगा। दोस्तों जैसे जैसा कि हम आपको बता दें कि आपको एक रिज्यूम भी बनवा लीजिए, रिज्यूम भी या फॉर्म के साथ सेंड कर दीजिए। दोस्तों दोस्तों ये जानकारी थी जो कि हमने आपको बताया है। अगर हमारी ये वीडियो पसंद आया हो तो ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। समाज कल्याण विभाग, महिला कल्याण विभाग, जो भी जैसे भी विभाग में भर्ती आती है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं उस विभाग में भर्ती नौकरी पाने के लिए तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, क्योंकि फ्यूचर में जो भी मैं वीडियो लाऊँ आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।